नमस्कार में हो देबांचली मुईत्रा दुनिया की मशूर हायर एजुकेशन कंसल्टेंसी की यूएस ने 2021 की वर्ल्ड यूनिवर्स्टी रांकिंग पेश कर दी यूएस वर्ल्ड यूनिवर्स्टी रांकिंग 2021 पे भारत के 8 शिक्षन संस्थानों ने टॉप 500 में जगह बनाई इन 8 भारतिय संस्थानों में IIT का दबदबा काया लेकिन इस बार के लिस्ट ने IIT बॉम्बे की टेंशन बढ़ा दी IIT बॉम्बे यू तो भारति इंस्टीट में पहले नंबर पर रहा है लेकिन पूरी दुनिया में उसकी रांकिंग में गिरावट आई IIT बॉम्बे को 2020 के लिस्ट में 152 वी रांक पर रखा गया था की 2021 की रांकिंग में वो खिसक कर 172 वे स्थान पर पहुँच गया IIT बॉम्बे के अलावा टॉप 500 में भारत की तरफ से इंडियन इंस्टीट अफ साइंस 181 नंबर पर IIT दिल्ली 193 नंबर पर IIT मद्रास 275 नंबर पर IIT खड़कपूर रांक 314 वे IIT कानपूर रांक 350, IIT रुड़की 383 और IIT गोहाटी का रांक 470 वान यानि भारत के आठ इंस्टीट्स में IIT बॉम्बे की रांकिंग सबसे बहतर भले ही भारत में IIT बॉम्बे ने टॉप किया लेकिन वर्ल्ड में अपनी रांक गिरने पर IIT बॉम्बे ने चिंता जाहर की IIT बॉम्बे के डारेक्टर प्रोफेसर सुहासिस चौधरी ने कहा कि भारत में टॉप रहना खुशी की बात है लेकिन ग्लोबली रैंक गिरना चिंता का विश है इसे IIT की छवी पर असर पड़ेगा IIT की तरफ से जारी बयान में ये भी कहा गया है कि EWS कोटे के तहट लिए गए चात्रों के चलते स्टूडेंट और फिकल्टी के अनुपात में कमी आई रैंकिंग में आए बदलाव की ये भी वजह हो सकती तोप 500 में आठ संस्थानों के अलावा दिली युनिवरस्टी को 501 से 510 के पॉकेट में जगह मिली जबकि IIT हैदराबाद विश में 650 वे रैंक मिली जादवपूर युनिवरस्टी सावितरी बाई फूले पूरे युनिवरस्टी और युनिवरस्टी ऑफ हैदराबाद टॉप 700 में शामिल है जाम्या मीलिय युनिवरस्टी 751 से 800 के बीच रैंक मिली अलिगर्ण मुस्लिम उनिवर्सटी टॉप 1000 में भी मुश्किल से ही जगह बना पाई AMU के साथ 801 से 1000 के पॉकेट पे अमरिता विश्व विद्यापीठम, अन्ना उनिवर्सटी, बीएच्यू और उनिवर्सटी और कलकत्ता को जगह मिली अब सवाल उठता है कि इस रैंकिंग में नंबर एक कौन सी उनिवर्सटी? अमेरिका के Massachusetts Institute of Technology यानि MIT को पहली रैंक मिली इस लिस्ट के मुताबिक MIT दुनिया का सबसे बहतर इंस्टिट्यूट माना गया MIT के बार, Stanford को दूसरी और Harvard University को तीसरी रैंक मिली गौर्टलब है कि QS यानि Quacquarelli Simmons एक Higher Education Consultancy जो हर साल दुनिया की हजार उनिवर्सटी की रैंकिंग जारी करती